कृष्णा, राधे राधे, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक हो गए तो जी स्वागत है आपका krishnachahalfamilyvlog में। तो ये देखिए हमारे युगल सरकार, आज की जो वीडियो है युगल सरकार के स्नान और श्रृंगार से रिलेटेड है। तो अभी मैं जो युगल सरकार है हमारे, उनका स्नान और श्रृंगार करूंगी। तो ये देखिए अभी इन्होंने ये ड्रेस पहनी हुई है और जो मैं इनको ड्रेस पहनाऊंगी वो भी देखिए आप। ये देखिए, ये जो है कान्हा की है, बांके बिहारी जी की है धोती और वो है जो फटका होता है। और ये राधा रानी की है घाघरा चोली, लहंगा चोली बोलते हैं हम। तो आज मैं दोनों को, युगल सरकार को ये वाली ड्रेस पहनाऊंगी। मैं इनको सेम कलर सेम फैब्रिक सब कुछ सेम ही होता है, एम्ब्रॉयडरी वगैरह। ये देखिए ये भी सेम ही है जो पहना रखी है और जो पहनाऊंगी वो भी बहुत ही सेम है। और ये कलर है ऑरेंज, ऑरेंज ऑरेंज नहीं, बेबी पिंक, बेबी पिंक कह सकते हो आप इसको। आ, कैमरे में ये ज़्यादा डार्क लग रहा है लेकिन ज़्यादा डार्क नहीं है, बेबी पिंक है। और ये देखिए मिली है हमारे लड्डू गोपाल जी से, जो नहा धो के इतनी सर्दी में बिल्कुल आराम से दुबके हुए बैठे हैं। इन्होंने स्नान है जो कर लिया है, स्नान करके ये बैठे हैं अपने सिंहासन पे। तो अभी बारी है युगल सरकार की, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये मैंने जो युगल सरकार को नहलाऊंगी, इनका जल और जो जिस पात्र में मैं इनको नहलाऊंगी वो भी ले लिया है। जल बिल्कुल गरम है, गरम गरम पानी से मैं नहलाऊंगी। इसमें मैंने थोड़ा सा वो गंगा जल भी मिला लिया है। गंगा स्नान जो है मैं करवाऊंगी युगल सरकार का। तो आप इसमें दूध वगैरह भी मिला सकते हो, कच्चा दूध वो मैंने नहीं मिलाया, मैं सिंपल पानी से ही नहला देती हूँ। फिर क्या करती हूँ, इसको नहलाने के बाद पानी को है खाने वगैरह में यूज कर लेती हूँ, वो खाने वगैरह में यूज हो जाता है। तो हम ये सब ही करते हैं, पानी को कहीं डालती नहीं हूँ मैं। इनके नहलाने के बाद उस पानी को दूध वगैरह में डाल देती हूँ, वो दूध हम पी लेते हैं। तो डेली का यही रूटीन होता है हमारा। तो चलो जी, अब युगल सरकार का जो है स्नान श्रृंगार करते हैं स्टार्ट।
तो जी ये देखिए अभी इनके जो है युगल सरकार के वस्त्र और जो ज्वेलरी इन्होंने पहनी हुई है वो निकाल दूंगी। पहले सारी ज्वेलरी उतार के एक साइड में रख दूंगी ताकि छोटी-छोटी ज्वेलरी होती है खो ना जाए, कहीं गिर ना जाए। तो पहले ज्वेलरी उतार के एक साइड में रख दूंगी। अब ये फटका वगैरह और चोली और धोती निकाल दूंगी। ये कपड़े मैं निकाल के इस टोकरी में रख देती हूँ, फिर बाद में वॉश करके रख दूँगी। तो युगल सरकार स्नान के लिए बिल्कुल तैयार हैं। अब जो है राधा रानी की भी सारी ज्वेलरी उतार दूंगी। पिन वगैरह से मैंने चुन्नी वगैरह सेट की हुई थी, तो इसलिए मैं ये सारी पिन वगैरह फिर बाद में लगा दूंगी। जब दूसरी ड्रेस की चुन्नी सेट करूंगी ना, फिर बाद में पिन अप कर दूंगी। तो अभी ये सारी उतार दूंगी मैं ज्वेलरी वगैरह और ये घाघरा चोली जो इन्होंने पहले पहनी हुई थी।
तो ये देखिए कितनी ये भी ड्रेस मेरे को बहुत ही अच्छी लगती है, हैवी है। तो ये देखिए ये मैंने सारी जो ड्रेस है युगल सरकार की ये टोकरी में रख दी हैं। इनको स्नान करके और इनका श्रृंगार करके फिर जो है इनको वॉश करके और फिर मैं रख दूँगी, फिर कहीं बाद में जो है डाल दूँगी। ये देखिए इससे ये होता है कि अगर टोकरी में रखते हैं ना हम सामान कुछ भी ड्रेस वगैरह, तो ये ना चोली वोली गुम हो जाती हैं कई बार, तो इसमें रखा रहने के बाद ये गुम नहीं होती। अब मैंने पानी लिया है गर्मा गर्म, अब युगल सरकार का जो है स्नान करवा दूँगी। पहले बांके बिहारी जी को नहलाऊंगी मैं, क्योंकि जो भी पहला श्रृंगार होता है वो बांके बिहारी जी का ही होता है। तो पहले बांके बिहारी जी को स्नान करवा दूँगी, उसके बाद फिर राधा रानी का नंबर आएगा। गरम गरम पानी से मैंने जो है बांके बिहारी जी को स्नान करवा दिया है। तो अभी इनके टावल से इनको पोंछ दूंगी। सर्दी ज़्यादा है तो जल्दी जल्दी मैंने करवाया है। अभी इनको जल्दी से वस्त्र है जो पहना दूंगी, इनको पोंछ दूंगी ताकि सर्दी वगैरह ना लगे। टावल से बांके बिहारी जी को पोंछ दिया। अब नंबर आ गया है राधा रानी जी का। तो ये देखिए राधा रानी भी तैयार है स्नान के लिए। राधा रानी ने भी बस स्नान कर ही लिया है। मैं जल्दी जल्दी कर रही हूँ क्योंकि टाइम जो है ना सर्दी का है और ठंडी हवाएं चलती हैं इस टाइम पे। सर्दी बहुत हो चुकी है और सुबह सुबह तो बिल्कुल धुंध इतनी ज़्यादा पड़ती है ना, इसलिए मैं जल्दी जल्दी इनको स्नान करा रही हूँ ताकि इनको ज़्यादा ठंडी ना लगे। मेरे को भी आवाज़ थोड़ी ऐसी आ रही होगी क्योंकि मेरे को भी फीवर वगैरह कोल्ड हो रखा है, तो इग्नोर करिएगा। तो ये देखिए अभी युगल सरकार जो है नहा धो के रेडी हो चुके हैं। अब इनको जो है जल्दी जल्दी वस्त्र मैं पहना देती हूँ। पहले आती है बारी बांके बिहारी जी की, इनको जो है पहले पहनाऊंगी मैं, पहले चोली पहनाऊंगी क्योंकि चोली ना पहनाने के बाद फिर धोती जो है उसके ऊपर से आती है, तो पहले जो है चोली पहनाई जाती है। तो इसके ऊपर से जो है चोली पहना, ये देखिए फिर ना ये नीचे दब जाती है चोली, कहीं जाएगी नहीं। अगर हम पहले धोती पहनाएंगे तो चोली ऊपर उठी उठी रहती है, हवा लगेगी और ठंड भी लगेगी। तो ये देखिए अब बिल्कुल ये बैठ गई है ऊपर से धोती आने के बाद। ये फटका मैं लगा दूंगी, ये देखिए। तो बांके बिहारी जी ने वस्त्र धारण कर लिए हैं। तो मैं अभी इनका श्रृंगार नहीं करूंगी क्योंकि ठंड बहुत है। तो पहले राधा रानी को मैं जो है वस्त्र पहनाऊंगी। इनको वस्त्र पहनाने के बाद ही मैं श्रृंगार करूंगी दोनों का, क्योंकि श्रृंगार तो बाद में भी कर सकते हैं। अगर गर्मी होती वो बात अलग थी।
तो पहले मैं वस्त्र पहनाऊँगी और जो श्रृंगार होता है वो बाद में ही करूँगी। तो ये देखिए राधा रानी की घाघरा और चोली। चोली अभी भी मैंने राधा रानी को भी चोली पहले पहनाई है और जो उनका लहंगा है वो बाद में पहनाया है। और ये है चुन्नी, वो मैं बाद में सेट करूँगी हेयर स्टाइल लगाने के बाद में। तो अभी बात आती है बांके बिहारी जी की श्रृंगार की। ये देखिए उनके जो आभूषण हैं, ज्वेलरी बोलते हो आप, तो ये देखिए पहले इनकी ज्वेलरी है मैं पहना दूँगी। ये ज्वेलरी मैंने पहना दी है। थोड़ी सी दिक्कत होती है इसके हाथ में रह जाती है ये बीच में। अब इनका जो हेयर स्टाइल कर दूँगी, बाल लगा दूँगी, मुकुट लगा दूँगी, इनको जो है बांसुरी पकड़ा दूँगी। और इनकी बांसुरी बताना गाइस कैसी लगी है, ये मेरे को बहुत पसंद है। और मुकुट भी। अभी जो इनके कानों के कुंडल है वो भी मैं पहना दूँगी और हाथों के जो कुंडल होते हैं वो भी पहनाऊँगी। अभी जितनी भी ज्वेलरी इनकी है सारी मैं पहना के इनको कर दूँगी रेडी। ये देखिए ये हो चुके हैं तैयार। इनका देखिए ये लुक, फाइनल लुक आ चुका आपके सामने। तो जी बांके बिहारी जी हो चुके हैं तैयार। अब आती है बारी राधा रानी की। राधा रानी के मैंने गले का हार पहना दिया है, कानों के कुंडल भी पहना दिए हैं। ये हाथों के छोटे छोटे से कुंडल होते हैं। और ये इनका हेयर स्टाइल, दो चोटियाँ बनी हुई है और इन चोटियों पर बीट्स वगैरह लगे हुए हैं। ये मैंने आपको बताया था कि चुन्नी मैं तब भी पहनाऊंगी, तब हेयर स्टाइल लगने के बाद इसको सेट करूँगी। तो ये पिन वगैरह उनके बालों की पिन है राधा रानी के बालों की, तो मैं वो भी लगा दूँगी बालों में पिन से, फिर चुन्नी को ऊपर सेट कर दूँगी। फिर ना अभी ये चुन्नी कहीं गिरेगी नहीं, बार बार बिल्कुल ऐसे की एज it is as ऐसे ही रहेगी जैसे मैंने सेट की हुई है। ये मैंने मुकुट वगैरह भी लगा दिया है। तो ये देखिए फाइनल लुक युगल सरकार का। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं दोनों। इन्होंने जो है वो बेबी पिंक ड्रेस डाली हुई है। ये कैमरे में थोड़ी सी ज़्यादा डार्क लग रही है लेकिन लाइट है। तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि इनकी ड्रेस आपको कैसी लगी। ये देखिए।
तो इनका ये हमारे लड्डू गोपाल जी को भी देख लीजिए एक बार। इनको इनको जो स्नान है मैंने सबसे पहले करवा के बिठा दिया था। ये देखिए युगल सरकार कितने सोने लग रहे हैं। और ये जो ड्रेस मैंने पहनाई है, जो वस्त्र मैंने धारण करवाई युगल सरकार को, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको कैसे लगे, ड्रेस कैसी लगी, ज्वेलरी कैसी लगी। तो अगर वीडियो पसंद आई तो है तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। आशा करती हूँ आपको वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। तो पसंद आई है तो please like share and channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जो भी न्यू व्यूवर्स हमारे साथ जुड़े हैं तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। हरे कृष्णा, राधे राधे।